आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोइल के सेटिंग में आप लॉग कैसे लगाएंगे तो इस वीडियो को आप शुरु से लाश्टक देखते रहें तो आपको क्या करना है आपको चले जाना है अपने play store में और play store में जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है app lock जैसे आप सर्च करते हैं तो तीसरे नमबर पे यह application आपको मिल जाती है app lock तो इसे आपको क्या करना है यहाँ से install कर लेना है जैसे आप इसे install करेंगे तो ज यहां से आप जैसे open करेंगे तो यहां पे आपको draw and unlock pattern तो आपको यहां पे pattern lock set कर लेना है तो चलिए हम यहां से set कर लेते हैं और इसके बाद आपको यहां से confirm भी कर लेना है confirm करने के बाद यहां पे आपको क्या करना है agree and start पर click करना है जैसे आप agree and start पर click करेंगे इसके बाद आपको setting पे चले जाना है सेटिंग पे जैसे जाते हैं तो permission required तो यहाँ पे आपको permit करना है यह जैसा कि आप देख रहे हैं जैसे आप permit पे click करते हैं तो यहाँ पे access दे देना है आपको setting का तो जैसे आप देख रहे हैं setting sorry app lock का यहाँ से आपको access देना है इसके बाद आपको क्या करना है कि please permit draw over other apps to get advanced features पर्मिट पे आपको किलिक करना है जैसे आप पर्मिट पे किलिक करते हैं इसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं एप लॉक से जाकर फिर से आपको इसे अलाव कर देना है और अलाव करने के बाद आपके सेटिंग पे लॉक लग चुका है इसके बाद आप बैक आते हैं और ब देख रहे हैं यहां जैसे आप इस तरह से अपना पैटर्न देते हैं तो आपकी सेटिंग खुल जाती है तो यही प्रोसेस है अपने सेटिंग पे एप लॉक लगाने का तो गाइस उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो आपको करेंग दो कि यह वीडियो आपको अट भीडियो आपको अपनो जाता है